Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. आज डिस्कस करेंगे हम लोग थर्ड स्टैंडर्ड की जो नोट्स हैं आपके evs के, और फोर्थ और फिफ्थ के नोट्स हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फोर्टीन फिफ्टीन लास्ट वीडियो में आप प्लेलिस्ट में जाके उसको ज़रूर देखें, क्योंकि हमने उसको बहुत इंटरेस्टिंग वे में पिक्चर्स के साथ में रिलेट करके डिस्कस किए हमने सारे नोट्स को। तो CTET के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। और आज इसको थर्ड वाले को हम लोग एक ही वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे ऑलमोस्ट, और लास्ट में वीडियो के लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और जो आज हम लोग ये डिस्कशन करने वाले हैं इससे रिलेट करते हैं, वो इसी में से लिए गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। फिर अगर वीडियो पसंद आए आपको तो ज़रूर इसे लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें जो कि CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं। स्टार्ट करते हैं फिर। और अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आने वाली जितनी भी यूज़फुल वीडियोज़ हैं वो सब आपको मिल सके। तो क्या है आज का डिस्कशन में, our first school is our family. तो हमारा जो फर्स्ट स्कूल होता है बेसिकली वो क्या होता है, हमारी फैमिली होती है, क्योंकि हम लोग स्टार्टिंग में जो कुछ भी सीखते हैं तो हमारी फैमिली से सीखते हैं। अब क्या है, आपकी जो evs की कुछ थीम्स हैं उसमें आपकी फैमिली एंड फ्रेंड्स जो है एक ब्रॉड थीम है। जैसे कि सिक्स थीम्स हम लोग evs में डिस्कस करते हैं। फैमिली एंड फ्रेंड्स हो गया, फूड है, शेल्टर है, वाटर है, ट्रैवल है and things we make and do. तो ये सिक्स आपकी ब्रॉड थीम्स हैं। इसके लिए मैं एक अलग वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगी, जिससे कि क्योंकि थीम से आपका दो क्वेश्चंस हमेशा बनते हैं इसमें, ठीक है। तो फैमिली क्या है, आपकी एक ब्रॉड थीम है जिससे कि हम लोग जो हमारा फर्स्ट स्कूल होता है, ठीक है। आप famous unusual artist Vishnu Chinchalkar Indore Madhya Pradesh से हैं, made beautiful pictures using dry leaves. अब क्या है, सूखे पत्तों से क्या करते हैं ये, बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर्स बनाते हैं। और एनसीईआरटी में आपकी जो ये आर्ट है वो इन्हीं से प्रेरित होकर के ली गई है, ठीक है। बच्चों को सिखाया गया है कि इन पत्तों से आप किस तरीके से पिक्चर बना सकते हैं, किस तरीके से आप इनको यूज़ करते हैं एक क्रिएटिव वे में। तो कौन है ये, विष्णु चिंचालकर है, इंदौर और मध्य प्रदेश से। तो अगर पूछ लिया जाता है कि पिक्चर आर्ट जो है, पिक्चर जो आपकी लीफ से बनाते हैं कहाँ पर होती है, तो आपकी कहाँ होती है, इंदौर मध्य प्रदेश में होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं different foods of different places. अब ये भी आपका फूड है जो आपकी एक ब्रॉड थीम है, तो इससे भी क्वेश्चन जो है आपका बनता है हमेशा, डायरेक्ट बन जाए या फिर इनडायरेक्ट बन जाए, ठीक है। तो हमेशा आता है। लेकिन क्या है आपका, I live in Hong Kong. अब ये जो बच्ची है ये बोल रही है कि मैं हांगकांग में रहती हूँ, I live in Hong Kong, ठीक है। My mother and I both love to eat snakes. अब हांगकांग में क्या खाया जाता है, सांप खाते हैं, और जो डिश इनको पसंद है जो ये खाते हैं उसका नाम क्या है, लिंग हू फैन। ये आपका आया हुआ क्वेश्चन है कि हांगकांग में कौन सी डिश है जो खाई जाती है, तो क्या है, लिंग हू फैन, आप याद रखेंगे।
ठीक है, नेक्स्ट है आपकी कश्मीर के बारे में है। कश्मीर में क्या है, I like fish cooked in mustard oil. Kashmir में क्या है आपकी फ़िश खाई जाती है, मछली खाई जाती है, जो कि किसमें कुक करते हैं, मस्टर्ड ऑयल में कुक करते हैं। और वहीं अगर हम बात करें गोवा के बारे में तो गोवा में भी क्या है आपकी फ़िश खाई जाती है, लेकिन वो किसमें कुक की जाती है, कोकोनट ऑयल में। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं कि जो फ़िश तो दोनों जगह खाई जाती है, कश्मीर में भी और गोवा में भी, बट कश्मीर में जो फ़िश बनाई जाती है वो मस्टर्ड ऑयल में बनाई जाती है और जो गोवा में बनाई जाती है वो कोकोनट ऑयल के साथ बनाई जाती है। तो दोनों पॉइंट्स आप लोग याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। केरला की अगर मैं बात करूँ तो केरला में क्या है आपका, केरला में क्या है आपका कि इसमें दो चीज़ें हैं। एक जो फ्रूट है आपका वो आ, लंबे, बहुत लंबे पेड़ पे लगता है, टॉल ट्री पे, और एक क्या है आपका अंडरग्राउंड है। दो चीज़ों से बनी हुई एक डिश है, क्या बोलते हैं इसको, टैपियोका। टैपियोका आपका अंडरग्राउंड होता है, ज़मीन के नीचे मिलता है आपका केरला में। और दूसरा क्या है, कोकोनट, वो तो आपको पता ही है, कोकोनट ट्रीज़ तो आपने देखे होंगे कितने ऊंचे होते हैं। तो केरला में आपका टैपियोका खाया जाता है नारियल की चटनी के साथ में, ठीक है, टैपियोका नारियल की चटनी के साथ में केरला में, ठीक है। अब मैं इनको शॉर्ट में एक बार फिर से आपको रिवाइज़ करवा देती हूँ। हांगकांग में आपका लिंग who fan, Kashmir में आपका fish cooked in mustard oil, Goa में fish cooked in coconut oil, Kerala में boiled tapioca and curry made using coconut oil, और कर्नाटका में ये रागी मुडे, ये मैंने एक्स्ट्रा लिया है, एक बाई चांस आ जाता है आसपास का तो वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, sign language is taught at school to children who can not speak और हियर। साइन लैंग्वेज किस लिए होती है आपकी, जो बच्चे सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते, उनके लिए स्कूल्स में यूज़ की जाती है। अब आपने देखा होगा जैसे दूरदर्शन वगैरह पे न्यूज़ आती है तो एक एंकर अगर न्यूज़ को रीड कर रहा है तो साथ में आपको दूसरा एंकर मिलेगा, वो हाथ से, हाथ के गेस्चर से आपको न्यूज़ को समझाता है। तो वो किन के लिए होता है, जो लोग सुन नहीं सकते, जो लोग आ, मतलब वो नहीं आ, बोल नहीं सकते, उनके लिए वो न्यूज़ होती है। तो इसी तरीके से साइन लैंग्वेज यूज़ की जाती है। In dance the hands and face are use to convey feelings. अब डांस में आप देख लीजिए जो आपके क्या होते हैं, आपके हैंड्स और आपके जो फेस होता है वो आपकी फीलिंग्स को कन्वे करता है, और उनको क्या कहा जाता है, this is called mudras and भाव। अगर बात करें कि डांस में फीलिंग्स को कन्वे करने के लिए क्या होता है, तो क्या होता है आपके मुद्राज और भाव होते हैं। Mudras and bhav feeling convey feelings in dance. तो आप देख सकते हैं ये आपका रहेगा, आ, ये आपका क्या होता है, ये आपका होता है आपका मुद्रा, और ये आपके क्या होते हैं भाव, यानी कि फेशियल एक्सप्रेशंस जो हो गए भाव, और जो आपके हैंड्स से एक्सप्रेशन होते हैं उनको क्या कहते हैं, मुद्रास कहा जाता है। तो आप याद रखेंगे ये पॉइंट्स को। नेक्स्ट है birds feather Help them to fly and keep them warm. जो बर्ड्स के जो फिदर होते हैं वो क्या करते हैं, उनको उड़ने में तो मदद करते हैं, ये तो हम सबको पता है, लेकिन उनको गर्म भी रखते हैं। From time to time birds lose their old feathers and new ones grow in their place. अब देखिए जो बर्ड्स के जो आपके ओल्ड जो पुराने पंख जो होते हैं उनके झड़ जाते हैं, फर कह सकते हैं हम लोग इसको, और नए उनके जो आ जाते हैं। तो क्या होता है इसमें, आप सोचेंगे कैसे इसको दे सकते हैं क्वेश्चंस को। दो तीन स्टेटमेंट आपको दे दी जाएगी बर्ड के बारे में, उनमें से आपको बोला जाएगा कि इनमें से सही कौन सी नहीं है या सही कौन सी, आपको छांटना होगा उसमें से। The myna moves her neck back and forth with a jerk. अब मैना एक ऐसी पक्षी है जो क्या करती है, अपनी नेक को जो है वो बहुत ही मतलब झटके से आगे पीछे कर सकती है, ठीक है। आपने देखा होगा, मैना कभी देखी है तो, मतलब बहुत ही झटके से बैक एंड फॉरवर्ड कर सकती है, मतलब कि आगे पीछे कर सकती है। ये आपका आया हुआ क्वेश्चन है CTET में। जो आपका आउल है can rotate its necks backward to a large extent. तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। मैना क्या है आपकी, झटके से नेक को आगे पीछे कर सकती है। आवल क्या कर सकता है आपका, एक लार्ज एक्सटेंट तक क्या है अपनी गर्दन को रोटेट कर सकता है। जैसे अगर हमें पीछे देखना होगा तो हम मतलब ज़्यादा देर तक अपनी गर्दन को रोटेट नहीं कर सकते, लेकिन जो आवल है वो क्या करेगा, टोटली अपनी गर्दन को बहुत ही लार्ज एक्सटेंट तक क्या है मूव कर सकता है, रोटेट कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लेट्स लर्न अबाउट ब्रेल। अब ब्रेल लिपि है आपकी, इससे भी क्वेश्चन आपका आया हुआ है। There is a special way to read and writing for people who can not see. एक स्पेशल वे होता है जो लोग देख नहीं सकते उनके लिए, इट इज़ कॉल्ड ब्रेल. इसको क्या कहा जाता है, ब्रेल कहा जाता है। It is written on a thick paper by making a row of raised dot with a pointed tool. क्या होता है, एक मोटे पेपर पे कुछ रेज्ड डॉट्स जो होते हैं, उभरे हुए डॉट्स के साथ में इसको क्या है बनाया जाता है, ठीक है। Braille is read by running the finger on the raised dot. और किस तरीके से पढ़ते हैं, जो आपके विजुअली जो आपके चैलेंज्ड बच्चे होते हैं उनके लिए होता है बेसिकली ये। इसको आप किस तरीके से, बच्चे क्या करते हैं इसमें आप इस तरीके से फिंगर्स को अपना रन करके और इस तरीके से वो अल्फ़ाबेट्स को पढ़ते हैं। ये आपकी ब्रेल होती है जो कि आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आई हुई भी है आपका, ठीक है। लुइस ब्रेल ने इसको बनाया है, बिलोंग टू फ्रांस। कहाँ से बिलोंग करते हैं लुइस ब्रेल जो है आपके, फ्रांस से बिलोंग करते हैं। अब इनकी कहानी क्या है, जब ये तीन साल के थे तो ये अपने फादर के टूल के साथ में खेल रहे थे और इनको क्या हुआ, आँख में चोट लग गई, तो इनकी आइज़ जो है वो चली गई। तो इन्होंने, इनको पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट था, बुक्स पढ़ने का, स्टडी करने का इनको इतना इंटरेस्ट था कि इन्होंने ये तरीका निकाला कि भाई मैं मतलब विदाउट आइज़ के भी पढ़ सकता हूँ। कैसे? Finally he found a way reading by touching and feeling, मतलब टच करके और फील करके भी पढ़ा जा सकता है। This way of reading later came known as Braille script. और इसी को क्या है आगे चलकर ब्रेल स्क्रिप्ट के, ब्रेल लिपि के नाम से जाना गया। ठीक है, in this type of script a row of raised dots are made on thick paper. ठीक है, थिक पेपर पर कुछ डॉट आपके रेज्ड होते हैं, उभरे हुए डॉट्स होते हैं। Because the dot are raised they can be read by running fingers on them. ठीक है, उस पर उंगलियों को आप इस तरीके से फेरेंगे, घुमाएंगे तो आपको वो डॉट से पता चल जाएगा कि क्या अल्फ़ाबेट बना रहे हैं आप। ठीक है, this script is based on six point. अब ये है इंपॉर्टेंट, आपका जो ब्रेल लिपि होती है उसमें कितने पॉइंट्स होते हैं, सिक्स पॉइंट्स होते हैं। ठीक है, याद रखेंगे आप लोग, सिक्स पॉइंट्स होते हैं हर लेटर को बनाने के लिए। ठीक है, this has made reading and writing simpler. Braille can now also be written using the computer. अब ये कंप्यूटर के द्वारा भी लिखी जा सकती है, जैसे कि आप लोग देख ही रहे हैं टेक्नोलॉजी जो है आपकी हर दिन जो है इम्प्रूव हो रही है, तो ये उसी की वजह से कंप्यूटर में भी यूज़ हो सकती है। In the beginning pots were made of stone and clay. जो स्टार्टिंग में आपके पॉट्स बनाए जाते थे वो किससे बनाए जाते थे, स्टोन और क्ले से बनाए जाते थे, यानी कि आपका पत्थर और आ, मिट्टी से बनाए जाते थे। ठीक है, clay pots are made stronger by baking them in fire. अब उनको क्या है, उनको अगर स्ट्रॉन्ग बनाना है तो क्या किया जाने लगा है, अभी आजकल उनको बेक करने लगे हम लोग, आग के अंदर उनको सेकते हैं जिससे कि वो और स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं। ठीक है, श्रीनगर की बात कर लेते हैं। श्रीनगर में क्या है, in Srinagar people made rangoli use dry leaves and sawdust. अब क्या है, श्रीनगर में रंगोली बनाते हैं लोग किससे, सूखे पत्तों से। ठीक है, सूखे पत्तों से रंगोली वहाँ पर बनाई जाती है और क्या, सॉ डस्ट यानी कि बुरादे से। ठीक है, Dal Lake is in Srinagar. Dal Lake कहाँ पर है आपकी, श्रीनगर में है। शिकारा एक तरह की हाउस बोट है जो कहाँ पे पाई जाती है, डल लेक में, यानी कि वो भी कहाँ हुई, श्रीनगर में हुई। कहवा जो होता है with almond and cardamom is being taken in Srinagar. कहवा एक तरह की टी कह लीजिए, एक तरह का आप बीवरेज कह लीजिए, पेय पदार्थ है, तो उसको क्या करते हैं हम, आमंड और कार्डमम के साथ में उसको बनाया जाता है और वो कहाँ पर है, श्रीनगर में पॉपुलर है काफ़ी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं आपका असम की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपकी आ गई एक जो और आपकी ब्रॉड थीम है आपकी शेल्टर के ऊपर, तो वहाँ क्या है आपकी हाउसेस के बारे में बात की गई है। क्या है आपकी कि असम में कैसे हाउसेज होते हैं, it rain heavily in our place. यहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है। ठीक है, तो इनके जो हाउसेज होते हैं वो क्या है, ten to twelve feet above the ground, दस से बारह फीट जो है ऊपर बनाए जाते हैं ग्राउंड से, क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश होती है इस वजह से। और कैसे बनाया जाता है, they are made on strong bamboo pillar. ये आपके देखिए, आप देख सकते हैं जैसे कि बैम्बू पिलर्स पे आपके जो हाउसेज हैं बनाए जाते हैं। ठीक है, और इनकी जो छतें होती हैं वो भी क्या होती हैं आपकी बैम्बू से बना, आपकी लकड़ी से बनी हुई होती है। ठीक है, तो असम के हाउसेज क्या हो गए, दस से बारह फीट ऊंचाई पर बनाए जाते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं मनाली।
जस्ट अ सेकेंड। तो मनाली में क्या है आपका, मनाली में विच इज़ हीली एरिया, आपको पता है पहाड़ी एरिया है, वहाँ पे क्या होती है, रेन तो बहुत ज़्यादा होती है, उसके साथ साथ स्नो भी बहुत होती है, बर्फ़ भी बहुत होती है, ठीक है। तो वहाँ पे बहुत ठंड होती है। और houses are made of stone and wood, तो वहाँ पर क्या होते हैं, लकड़ी और पत्थर के घर बनते हैं, ठीक है। मनाली के घर क्या होंगे, लकड़ी और पत्थर के होंगे। नेक्स्ट आता है हमारा राजस्थान। अब राजस्थान में क्या है आपका, आपको पता है बहुत ज़्यादा गर्मी होती है वहाँ पर। Rajasthan is very scarce in our, rainfall is very scarce, scarce in our area. Rainfall बहुत कम होता है, बारिश बहुत कम होती है। इट इज़ वेरी हॉट, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है वहाँ पे। We live in mud house, इसीलिए वहाँ पर क्या है, मिट्टी के घर बनाए जाते हैं, क्योंकि मिट्टी के घर क्या होते हैं, ठंडे रहते हैं। The walls of the houses are very thick, जो दीवार बनाई जाती है हाउसेज की वो भी क्या है, बहुत मोटी बनाई जाती है ताकि गर्म ना रहे। These walls are plastered with mud, किसके साथ में, उसको मड आप कीचड़ को कह सकते हैं एक तरीके से, कीचड़ या मिट्टी का जो लेप होता है उस पर पुताई करते हैं वो लोग। And the roof are made of thorny bushes, यानी कि झाड़ियों से जो है छत बनाई जाती है, छतों पर क्या है, झाड़ियाँ डाल दी जाती है राजस्थान के हाउसेज में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं Bajju village is in Rajasthan, ये आपका राजस्थान में है। Some people collect rain water in Rajasthan, this is done by specially method by making tank और टंका। टैंक कह लीजिए, टंका कह लीजिए, एक स्पेशल मेथड है जहाँ से वो लोग क्या करते हैं, रेन वाटर को कलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो क्या टंका है क्या बेसिकली, ये क्या है, to build a tanka a pit is dug in the courtyard, it is made pucca, ठीक है। क्या होता है आपका कि एक टंका बनाया जाता है, आंगन में क्या है, गड्ढा बना करके उसको पक्का करके टांका बनाया जाता है। टांके को क्या है, ढक्कन से फिर बंद कर देते हैं और टांके के लिए घर की छत को क्या करते हैं, उसी तरीके से थोड़ा सा ढलवा बनाते हैं, ठीक है, जिससे कि छत पर गिरा हुआ बारिश का पानी नाली के द्वारा नीचे टांके में चला जाता है। छत की नाली पर एक जाली लगा देते हैं, नेट लगा देते हैं, जिससे कि कूड़ा करकट नहीं आता है। आजकल आप लोग देखते होंगे अगर गाँव में अभी भी आप जाते हैं तो आपको नॉर्मल विलेजेस में भी ये चीज़ मिलेगी वैसे, बट यहाँ पर राजस्थान की बात की जा रही है, एनसीईआरटी में राजस्थान मेंशन किया गया है, तो आप अगर टांका पूछा जाता है तो आप राजस्थान लिखेंगे। आप देखते होंगे घरों में जो आंगन होता है उसके अंदर इस तरीके से कुछ एक मतलब अंडरग्राउंड आपकी एक टंकी बना दी जाती है। आजकल तो उसको मतलब सप्लाई के पानी से भरते हैं लोग मोटर लगा के, लेकिन पहले क्या था, आ, उसको बारिश के पानी से भरते थे, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हुआ इंपॉर्टेंट। टंका अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं ताकि आपको याद रहेगा। ये इस तरीके से आंगन में बनाते हैं और ये इसको इस लिड से कवर कर देते हैं और इसकी जो पाइप होती है वो छत से कनेक्ट करते हैं इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है भाई।
नेक्स्ट है, हाँ नेक्स्ट है आपके इसके कुछ बोनस क्वेश्चंस जो कि आपके किससे प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं और जो अभी अभी हमने डिस्कशन किया उससे रिलेटेड है बिल्कुल, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को पॉज करके आंसर करेंगे पहले और उसके बाद आंसर सुनेंगे ईमानदारी से, ठीक है। In Braille script row of raised dots are made on a thick paper, this script is based on. अब क्या है, जो ब्रेल स्क्रिप्ट है आपकी, ब्रेल लिपि है, वो क्या है आपकी रेज्ड डॉट्स होती है, ठीक है, उभरे हुए डॉट्स की पंक्तियों में बनाई जाती है एक थिक पेपर पर, मोटे पेपर पर। उसकी जो स्क्रिप्ट होती है कितने पॉइंट्स होते हैं उसके अंदर में, 4 पॉइंट्स, 6 पॉइंट्स, 8 पॉइंट्स और 10 पॉइंट्स। तो हमने अभी अभी डिस्कस किया था कि ब्रेल लिपि में अंदर कि आपके क्या होते हैं, 6 पॉइंट्स होते हैं जो कि इस तरीके से बनाए होते हैं, ठीक है, उभरे हुए पॉइंट्स होते हैं और 6 पॉइंट्स होते हैं आपके ब्रेल लिपि के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, in which one of the following state is tapioca grown. अब हमने टैपियोका के बारे में पढ़ा अभी अभी, कहाँ पे खाया जाता है, ठीक है, तो वहीं पर आ, ये पाया जाता है। तो मेघालय, पंजाब, असम या केरला। तो हमने पढ़ा कि टैपियोका क्या है, केरला में खाया जाता है, किसके साथ में, नारियल की कड़ी के साथ में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कहवा। Kahwa is a special type of tea या बीवरेज कह सकते हैं, पेय पदार्थ आप इसको, इट इज़ पॉपुलर इन। कहवा हमने कहाँ पढ़ा, श्रीनगर का जो हमने टॉपिक पढ़ा उसके अंदर हमने कहवा पढ़ा था। तो यहाँ पे ऑप्शन में आपके पास कश्मीर है, कर्नाटका है, असम है, वेस्ट बंगाल है। तो श्रीनगर की बात आ रही है तो आपका ऑप्शन कौन सा ठीक होगा, कश्मीर होगा, ठीक है। वैसे भी ये जो कहवा है वो कहाँ पर फेमस है, कश्मीर में आपका फेमस है, पॉपुलर है, ठीक है। Which one of the following bird species move its neck back and forth with a jerk, मतलब कि जो एक झटके से अपनी गर्दन को आगे पीछे करने वाला पक्षी जो है वो कौन सा है, आउल है, क्रो है, बारबेट है या फिर मैना है। तो हमने अभी अभी पढ़ा कि आउल क्या है आपका, एक लार्ज एक्सटेंट में देख सकता है बैकवर्ड, बहुत ही लार्ज एक्सटेंट तक अपनी गर्दन को वो मूव कर सकता है। लेकिन यहाँ क्या पूछा गया है कि जो झटके से आगे पीछे कर सकती है अपनी गर्दन को वो कौन है, तो वो आपकी कौन है, मैना है। यहाँ पे आउल और मैना आपको दिया ही इसलिए गया है ताकि आप लोग कंफ्यूज हो सकें। तो इसी तरीके से क्वेश्चंस जो आपको कंफ्यूज करते हैं पेपर में और आपको कंफ्यूज होना नहीं है। और अगर आपने TET Manthan के नोट्स अगर आपने अटेंड किए हैं तो आप कंफ्यूज हो ही नहीं सकते, क्योंकि हम लोग तो डिस्कशन इतना अच्छा करते हैं पिक्चर्स के थ्रू और काफ़ी सारी चीज़ें और भी हम लोग आगे पीछे की पढ़ लेते हैं, तो उससे रिलेट करके हमें अच्छे से याद रह पाता है। तो ये था आज का डिस्कशन। 3rd class की कंप्लीट ncert हमने इसमें कर ली है और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें कुछ भी। नेक्स्ट हम लोग वीडियोस में करेंगे evs की pedagogy, जो कि आपकी आ, मतलब टोटल आपका क्या है 15 मार्क्स का वेटेज रखती है बिल्कुल। कभी कभार 16 17 की भी आ जाती है और मतलब ये फ्री के नंबर हैं आपके बिल्कुल। evs pedagogy बहुत ईजी आती है क्योंकि आपकी क्या है छोटे बच्चों से रिलेटेड है, थोड़ा सा आपको थोड़ा घुमा करके क्वेश्चंस दिए जाते हैं बस, बट आती बहुत ईजी है, ठीक है। तो ये था आज का डिस्कशन फ्रेंड्स।
अगर आपको डिस्कशन पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूँगी। और आगे आने वाले वीडियोज़ में हम लोग CDP डिस्कस करेंगे। तो thank you friends, keep learning, keep supporting.